सब्सक्राइब दी कंप्लीट कंप्यूटर एजूकेशन चैनल एंड हिट दे बैल आइकन तो गैट दे फर्स नोटिफिकेशन और दे वीडियो यदि हम बात करें इसके बॉड़ी वेट की तो यहां पर यह 180 ग्राम का होगा तो थोड़ा सा वेट जादा मिलेगा इस पर और यहां पर आपको दो नैनो सिम स्लॉट मिल जाते हैं AMO LED यहां पर हमें डिस्प्ले मिल जाता है जिसका साइज है 6.4 इंचिस का जो के एक अच्छा साइज है और इसके इलावा हम बात करें रेजूलूशन की तो यहां पर 1080 हमें में का पिक्सल का रेजूलूशन फूल स्क्रीन पर मिल जाता है और जिसका रेशू 20.9 का रेशू यहां पर बन रहा है जो के 111 DPI पर वर्क करेगा अगर हम प्लेटफॉर्म की बात करें तो यहां पर Android लेटिस वर्जन 11 को यह सपोर्ट करेगा यहां पर चिप सेट हमें मीडिया टेक का मिल जाता है और CPU मिलता है OctaCore का 2.20 का जो के एक अच्छी स्पीड प्रोवाइट करा इसके अंदर और CPU जो है वो जी 52 का है इसके बाद अगर मेमोरी की बात करें तो यहां पर हमें मेमोरी और इंटरनल मेमोरी 64 और 4GB की यहां पर अपलब्द हो जाती है नेटवक की अगर बात करें तो 5G, 4G, 3G, 2G सभी यहां पर नेटवक बैंड आपको मिल जाते हैं और टे जिसके वज़े से हम कोई भी सिम कोई भी नेटवक को इसमें यूज कर पाएंगे और मेन कैमरे की बात करें तो यहां पर हमें तीन कैमरे मिल जाएंगे जो के पहला होगा 50MP का और जो सेकंड कैमरा होगा 8MP का और यहां पर 2MP का एक और कैमरा होगा और जो LED फीचर होगा जो आपको मिलेगा एक अच्छा स्लो मोशन वीडियो कैप्चर करने का मौका और यहां पर हम सेल्फ कैमरे की बात करें जो फ्रंट कैमरा है वो मिलता है यहां पे 13 मेगा पिक्सल का और यहां पर हमें बैटरी मिल जाती है 5000 mh की जो कि एक अच्छी बैटरी लाइफ बैटरी बैक प्रोवाइट कराएगी और इसको चार्जिंग करने के लिए हमें 10 वाट का एक चार्जर मिलता है जो इसकी चार्जिंग स्पीड है 10 वाट पे होगी जो कि एक स्पीड के साथ आपके मुबाइल को चार्ज करेगी और ब्राउजिंग फीचर अगर देखें तो HTML5 को यह सपो की तो यहां पर कई सारी कॉम्स आपको मिलती है जो डबलू लैन है Bluetooth है GPS है NFC है और रीडियो और USB पोर्ट प्रवाइट कराता है जो के 2.0 पर वर्क करता है एक लेटिस्ट मॉबाइल फोन अगर बात करें इस रेंज में यहां पर यह लांच किया गया है मोटो का G31 आई इस चैनल को लाइक और सस्क्राइब ज़रूर कीजिए जिससे के और अच्छे वीडियो